नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपके स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं अपने aadhar card में विदाउट address proof के address kaise change करना है। तो अगर आपके पास address proof है तो, तो यहां पर बहुत ही आसान तरीके से अपने aadhar card में address change कर सकते हो। मान लीजिए आपके पास कोई भी address proof नहीं है तो कैसे आपको यहाँ पर address change करना है अपने aadhar card में, मैंने यहाँ पर आपको लेटेस्ट प्रोसेस के थ्रू डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप लोग कंप्लीट देखते हैं तो अभी आपको यहाँ पर डिटेल्स में पता चलेगा अपने aadhar card में address kaise change करना है या address change किया जाता है। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
Aadhar card में address change करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, माई आधार के साइड में आ जाना है। अगर आप डायरेक्ट इस वाले पेज पर आने चाहते हो, इस वाले वीडियो के नीचे मैंने इसका लिंक दे रखा हूँ, क्लिक करके आप डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हो। अगर आप मोबाइल में करने चाहते हो प्रोसेस यहाँ पर सेम है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पर लॉगिन दिखाई देगा, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। जो भी आधार नंबर है वो आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है और ये जो कैप्चर दिखाई दे रहा है ये वाले कैप्चर को यहाँ पर फिलअप कर देना है। अगर आपको कैप्चर समझ में नहीं आ रहा है, इस एरो के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर न्यू कैप्चर आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर न्यू कैप्चर फिलअप कर देना है। आप सारे डिटेल्स फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा लॉग इन विथ ओटीपी, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, आपको यहाँ पर ओटीपी फिलअप करना है और यहाँ पर लॉग इन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर इसी तरीके से लॉग इन हो जाएगा। यहाँ पर न्यू अपडेट आ चुका है, आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगर आपके 10 साल aadhar card को हो चुका है तो आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देना है। जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है 14 जून 2024 के अंदर डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर अपलोड कर लेना है। अगर आपने अभी तक तो अपने aadhar card में डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं किया तो, तो ये लास्ट डेट है। आगे के लिए यहाँ पर डेट भी बढ़ भी सकता है, लेकिन फिलहाल यहाँ पर 14 जून तक है, तो आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर लेना है। मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ कैसे आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपडेट करना है। अब यहाँ पर आपको अपने aadhar card में address चेक करने के लिए आपको यहाँ पर दिखाई देगा प्रोफाइल, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। अपने aadhar card के फ्रंट पेज दिखाई देगा, अगर आप बैक पेज चेक करने चाहते हो इसी के ऊपर क्लिक करना है। आप यहाँ पर देख सकते हो अपने aadhar card में क्या address है, तो पहले आपको यहाँ पर इसी तरीके से चेक कर लेना है। अब यहाँ पर अपने aadhar card में address change करने के लिए आपको यहाँ पर दिखाई देगा address अपडेट, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट्स है तो आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं है, विदाउट डॉक्यूमेंट्स के अगर आप address change करने चाहते हो हेड ऑफ फैमिली, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है और आपको यहाँ पर नेक्स्ट दिखाई देगा, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपके जो भी प्रॉपर address है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है। अब यहाँ पर आपको बोला जा रहा है आपके फैमिली मेंबर के जो भी आधार नंबर है, मतलब जिसका भी aadhar card के बेसिस में अपने aadhar card में address change करने चाहते हो उसी का ही आधार नंबर आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। आप यहाँ पर aadhar card में जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा वो यहाँ पर इसी तरीके से लास्ट के फोर डिजिट दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपके रिलेटेड में कौन लगता है, मतलब यहाँ पर आपने जिसका भी आधार नंबर फिलअप किया है रिलेटिव में आपके कौन लगता है वो आपको यहाँ पर चूज कर लेना है। पहले यहाँ पर और भी ज्यादा ऑप्शन था, यहाँ पर हट चुका है, ओनली फादर मदर और लीगल गार्जियन के ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो अपने हिसाब से आपको यहाँ पर चूज कर लेना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा select valid supporting documents type. तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। अपने पास इसी तरीके से डॉक्यूमेंट्स के लिस्ट ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर ध्यान रखना है जो भी आपको डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर चूज करना है, फैमिली मेंबर के जो भी आपने आधार नंबर फिलअप किया है, जो भी आप डॉक्यूमेंट चूज करते हो, मान लीजिए यहाँ पर आपने वोटर आईडी कार्ड या रेशन कार्ड अपडेट कर रहे हो, तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है अपने नाम और जिसका भी आपने आधार नंबर फिलअप किया है दोनों के नाम एक डॉक्यूमेंट्स में होना चाहिए। ये सारी चीज आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगर आपके पास कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा सेल्फ डिक्लेरेशन। तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, ये जो फॉर्म दिखाई दे रहा है इस वाले फॉर्म को पहले आपको ऑनलाइन डाउनलोड करना है, नहीं तो आधार सेंटर में आपको मिल जाएगा। तो क्या करना है, इस वाले फॉर्म को पहले फिलअप करना है और आपको अपलोड करना है। तो मैंने यहाँ पर रेशन कार्ड अपलोड करके address change कर लेता हूँ। तो इसी वजह से मैंने यहाँ पर रेशन कार्ड चूज कर लेता हूँ। तो अपने हिसाब से आपको यहाँ पर चूज कर लेना है, बहुत सारे आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पर ओके दिखाई दे रहा है, ओके में क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है view details and upload documents. तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स चूज किया है उसी को पीडीएफ फॉर्मेट में आपको यहाँ पर पहले सेट करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। तो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी पीडीएफ फाइल बना रखा हूँ, इस वजह से मैंने यहाँ पर पीडीएफ फाइल को चूज करता हूँ। उसके बाद ओपन के ऊपर क्लिक कर देना है। आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो चुका है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट दिखाई दे रहा है, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको छोटा सा चेक बॉक्स दिखाई दे रहा है, चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर पेमेंट करने का दो ऑप्शन मिल जाएगा, तो दोनों में आप कहीं भी क्लिक कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर आपको दिखाई देगा मेक पेमेंट, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप किसी भी मेथड से पेमेंट कर सकते हो, क्यूआर कोड हो गया, फोन पे हो गया, गूगल पे हो गया, ATM card, credit card, UPI, किसी भी तरीके से यहाँ पर आप पेमेंट कर सकते हो। मैंने यहाँ पर कार्ड के थ्रू पेमेंट करने वाला हूँ, इसी की वजह से इसी के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर अपने debit card number fill up करना है, अपने डेबिट कार्ड के जो भी एक्सपायरी डेट है वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है, अपने फुल नेम आपको यहाँ पर फिलअप करना है, अपने डेबिट कार्ड के जो भी सीवीवी नंबर है वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है और पे के ऊपर क्लिक कर देना है। आपके पास इसी तरीके से दोबारा पे के ऊपर क्लिक कर देना है। अपने पास एक ओटीपी आएगा, यहाँ पर ओटीपी फिलअप करना है और वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पर कंटिन्यू दिखाई दे रहा है, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। इतने काम करने के बाद आपके यहाँ पर पेमेंट हो जाएगा। उसके बाद अपने बैंक अकाउंट के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसी मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी फिलअप करना है और सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। अगर आप नॉलेजमेंट को डाउनलोड करने चाहते हो तो इसके ऊपर क्लिक करके आप डाउनलोड भी कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर एक एसआर नंबर दिखाई देगा। तो आपको क्या करना है, इसको कॉपी कर लेना है, नहीं तो कहीं भी आपको नोट करके रख लेना है, क्योंकि यही आपके काम पे आने वाला है आगे। तो इस वजह से मैं बता रहा हूँ आपको यहाँ पर पहले डाउनलोड करके रख लेना है और आपको यहाँ पर नोट करके रख लेना है। इसी के ऊपर क्लिक करना है और आपके जो भी स्लिप है यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। हमारे यहाँ पर रिसिप्ट तो डाउनलोड हो चुका है। डाउनलोड होने के बाद आपको क्या करना है, दोबारा फ्रंट पेज पर आ जाना है, मतलब फर्स्ट पेज पर आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा लॉगिन, लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपने आधार नंबर फिलअप नहीं करना है, जिसका भी आपने aadhar card के बेसिस में address change करने के लिए रिक्वेस्ट डाला था उसी का ही आधार नंबर आपको यहाँ पर फिलअप करना है। मतलब आपके फैमिली मेंबर के आधार नंबर यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद कैप्चर दिखाई दे रहे वाले कैप्चर को यहाँ पर फिलअप करना है। कैप्चर फिलअप करने के बाद सेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी फिलअप करना है और लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आपके यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा माई हेड ऑफ फैमिली, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर S R N number fill up करना है। मैंने पहले जो बोला था एस आर नंबर को कॉपी करना है या आपको कहीं भी लिख के रखना है, वही एस आर एन नंबर यहाँ पर फिलअप करना है और आपको यहाँ पर दिखाई देगा एक्सेप्ट, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इतने काम करने के बाद आपके यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन आ जाएगा। तो क्या करना है, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। इतने काम करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है। तो अगर आप भी चाहते हो अपने aadhar card में विदाउट address proof के address change करना है तो इसी तरीके से आपको यहाँ पर address change कर लेना है। दो से चार दिन के अंदर अपने aadhar card में address change हो जाएगा। दोस्तों ये था छोटा जानकारी, जानकारी को अगर आपको अच्छा लगा लाइक Share comment करना ना भूले।